Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पर गहरी पकड़ और खास नजर रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट लेटेस्ट और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
आर्मी तो क्रिकेट सिखा रही है क्रिकेटर्स को, 2 महीने तक क्रिकेट खेलेंगे वो तो। अपना काम तो आर्मी भी नहीं कर रही ना।
आरज़ू आप आरज़ू मैं बिल्कुल ये मैं बहुत पढ़ चुका हूं, आप डंडे के बगैर नहीं चल सकते। या पठान भाईजान आके आपको डंडे मार के आपको वो सीधा करते थे, या आप आर्मी करते, you cannot run the, आप यू कैनट, अगर आप एचिसन कॉलेज नहीं एक चला सकते, pakistan किस तरह चलाओगे? किस तरह चलाओगे भाई बताओ नहीं, किस तरह चलाओगे आप? अगर एक कॉलेज नहीं चल सकता है आपसे, सारे पढ़े लिखे हैं, सारे ब्रिटिश एजेंट हैं सारे, ये मोरालिटी है, सारे सिस्टम को नंगा कर आज आगे मुझे दूसरा एतराज है, आज अहद चीमा साहब ने उसका जवाब दिया है, आज गवर्नर को उन्होंने लिखा है कि मेरे बच्चों का नाम निकाल दे, उन्होंने सरकारी लेटर हेड पे क्यों ना लिखा है वो लेटर? उन्होंने अपनी मिनिस्ट्री के लेटर पे, भाई आपके बच्चों को तो पहले ही निकाल दिया गया है। उस, उस लेटर में उन्होंने आज अहद चीमा साहब ने लेटर लिखा है गवर्नर पंजाब को कि मेरे बच्चों के नाम उन लिस्ट से निकाल, नाम तो पहले ही निकाल दिए।
हुँ।
और दूसरा, why you are writing it on on your legal ministry के पैड के ऊपर? You are just a simple ex father, you are a father of ex students. एक सिंपल पेपर के ऊपर लिखो लेटर लिखना है तो। किस किस्म के ब्यूरोक्रेट हो यार तुम, कहां से पढ़ते रहे हो? पता नहीं है कि आ, क्या आरज़ू कैसे आप फौज के, आप डंडे के बगैर, फौज में क्या डंडे के बगैर आप नहीं चलने वाले, ये मैं बता देता हूं।
मगर सर फ़ौज अपना काम कहाँ कर रही है? अगर फ़ौज इंटेलिजेंस और ये सब काम कर रहे होते, चाइनीज़ मारे गए।
नहीं फौज आपको संभाल, आरज़ू फौज भाई आप फौज आपको संभालेगी, अपना काम करें, आप गवर्नेबल ही नहीं है, आप आप चल ही नहीं सकते उनके बगैर, आपको आप तो खुला छोड़ने वाले ही नहीं है। आप एक ही कौन करे भाई मुझे ये बताएं, फौज के बगैर आप चलने के काबिल नहीं है, किस तरह चलेंगे आप?
सर ये तो अपना काम करते ही नहीं ना, अपने काम के अलावा सारे काम करती है फ़ौज।
आपको तो डंडे चाहिए ना, जो जो बंदा एक जूता लेके सर पे खड़ा रहे तो आप चलते हैं, वरना चल ही नहीं सकते आप। अब मुझे बताएं, असद चीमा साहब अनपढ़ आदमी है, सीएसएस अफसर है, बीवी उसकी सीएसएस अफसर है।
हुँ।
अच्छा, बलीगुर रहमान साहब गवर्नर है, वो अनपढ़ है, इतनी बड़ी दाढ़ी है, दाढ़ी की भी शर्म नहीं आई उस बंदे को। और फिर सारे के सारा जो बोर्ड है गवर्नर एचिसन का, आपने सारे नून लीग के उसमें मिनिस्टर डाल दिए सारे रिश्ते। एक रिश्ते मुझे मैंने लिस्ट देखी है, एक तो नवाज शरीफ फैमिली का रिश्तेदार है, तीस साल का बच्चा डाल दिया आपने उसके अंदर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अंदर। अगर इस ये एक सबसे बड़ा मॉडल है आपके सामने, आप अगर एचिसन कॉलेज नहीं चला सकते, आप pakistan किस तरह चलाएंगे, आप पंजाब किस तरह चलाएंगे?
मैं तो दुख, मुझे सख्त दुख हुआ है, क्योंकि मैं इस असद अहद चीमा के बारे में, मैं I was a big fan of him. मैं कहता था यार बड़ा अच्छा बंदा है, इसने कंप्रोमाइज नहीं किया, इसको इतना मारते रहे, इसकी कमर में दर्द था, ये इसका बाथरूम, ये सो नहीं सकता था, ऊपर से पंखे की आवाज आती थी जब ये पीटीआई दौर के अंदर इसके साथ ज्यादती होती रही। मैं I was a very sympathetic with him. मैं कहता था इस बंदे के साथ ज्यादती हुई है, he was a very good performer, he was ने फलां प्रोजेक्ट किया, फलां प्रोजेक्ट किया। लेकिन आज मैंने जब देखा, अब मैं जो देख रहा हूं शर्मिंदा हूं। और ऊपर से चीमा है, जट बरादरी है मेरी, जट, मैं भी खुद जट हूं और मेरे एरिया से है, शर्मिंदा मैं हुआ बहुत सख्त ज्यादा। I am so embarrassed. इस बंदे को फौरन रिजाइन देना चाहिए। बलीगुर रहमान साहब से शहबाज शरीफ साहब को चाहिए रिजाइन ले। खैर उन्होंने क्या लेना, आर्मी चीफ को चाहिए, उसको कहे मौलवी इधर आ, रिजाइन दे यार, तू दाढ़ी को बदनाम कर रहा है यार, दाढ़ी रखी तूने इस तरह अपनी तुनी तक, और जो लेटर तू, मैं आज ये भी पूछा, इस तरह डिस्कस हुआ है क्यों कर रहा है वो सारी हरकतें, ये, ये भी बता देता हूँ, क्योंकि गवर्नरशिप के दिन खत्म हो चुके हैं, आगे कायरा साहब आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी के साथ डील का हिस्सा है, फुर्तियों में, इसलिए फुर्तियों में आज उसने छुट्टी भी उसकी एक्सेप्ट कर ली, कमेटी बना दी है नया प्रिंसिपल ढूंढने के लिए, और उस कमेटी में आपके फाइनेंस मिनिस्टर है औरंगजेब साहब, वो भी उनका नाम है, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में भी औरंगजेब साहब है।
बिल्कुल।
यार ये कैसे फ्रॉडिये इकट्ठे हुए हो तुम लोग यार, सारे गैंगस्टर हो सारे तुम, माफिया हो ये पढ़े लिखे लोग भी सारे। खैर मैं तो इनको क्या, वो कहते हैं ना ये मर्द नादा पे कलामे नरमो नाजुक बेअसर, किताबों का आपके पास क्या असर होना है। दूसरा मैं आप अभी आपसे यही बात कर रहा था ना, मुझे आप जवाब दें जरा कि उधर से बच्चा पढ़ के निकला है आपका मद्रास से, तो आज माइक्रोसॉफ्ट का हेड बन गया आईआईटी से पढ़ के, तो ये अपने देख लेंगे, करें कंपैरिजन के साथ, फिर कहते हैं नहीं जी हम ये हैं हम वो हैं, करें ना कंपैरिजन के साथ, चले फिर। लेकिन
सर उनके एस्टेब्लिशमेंट नहीं चला रही ना, हमारे यहाँ तो जो मिनिस्टर लगे हुए हैं, जो कुछ हो रहा है तो ये एस्टेब्लिशमेंट ही तो करवा रही होती है।
आरजू आप मुझे ये प्रूव कर दें कि एस्टेब्लिशमेंट छोड़ दे आप चला पाएंगे?
सर वो चलाने देंगे तब ना ये लोग सीखेंगे, बढ़ेंगे आगे।
तो मना कर देते, मना कर देते आप। किस तरह सीखेंगे? सीखने वाली कौम है।
हर चीज में तो सर ये घुसे होते हैं, हर चीज में।
आरजू अठारह सौ छियासी में बना था एचिसन कॉलेज, अठारह सौ छियासी में।
सर अगर एस्टेब्लिशमेंट या एजेंसी फौज अपना काम कर रही होती तो क्या ये चाइनीज मारे जाते इस तरह से? ये अपना काम कर ही नहीं रहे, कभी क्रिकेट खेलना सिखा रहे हैं तो तो कभी गवर्नमेंट चला रहे हैं।
नहीं कर रहे मैं कहता हूँ, मैं कहता हूँ वो भी काम अपने, आरजू वो भी तो पाकिस्तानी भाईजान है ना आरजू, वो भी तो पाकिस्तानी भाईजान है, कौन से ब्रिटिश है वो या जर्मन है, वो भी तो आप ही के बहन भाई है, वो भी जिस तरह आप ये जिस तरह एचिसन चला रहे हैं इस तरह वो चला रहे हैं। ये डीएनए का प्रॉब्लम है भाई, ये आरजू ये मामूली चीज नहीं है, ये तो डी, ये तो कहते हैं ना कि आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है सारा।
हम्म।
लेकिन ये कि देखें सख्त अफसोस है जो इस वक्त हो रहा है, जहां से भी हो रहा है, कि कहीं से भी कोई अच्छी अच्छी खबर ही नहीं आ रही है। मैं मैं तरस जाता हूं कि pakistan से कोई अच्छी खबर सुनी जाए कि pakistan में यार कोई अच्छा हो रहा है, कोई pakistan में तरक्की की बात।
सर दो दिन पहले लोग बड़े खुश थे जो ये बातचीत कर रहे थे कि Bharat के साथ ट्रेड खोलने की बात हो रही थी।
हाँ <laughs> नहीं नहीं बात नहीं, नहीं नहीं वो चुटकुला था, वो मजाक था भाई, वो तो लतीफा सुनाया भाईजान, डार भाईजान ने।
और अब Bharat ने
डार भाईजान ने लतीफा सुनाया है, आप क्या मजाक करते हैं? आप वो कहते हैं शहीदों से मजाक करते हैं आप। आप मुझे ये बताएं, डार साहब का स्टेटमेंट मैंने पढ़ी है, मैंने सुना है स्टेटमेंट, पता नहीं या तो फिर मेरे दो, या मैं Bharat होके आया हूं, मेरे दो चार इंटरव्यू चले हैं तो शायद उन्हें पता, शायद सोचा हो कि ये यार बात तो ठीक कर रहे हैं। आरजू मुझे ये बताएं कि डार साहब ने के बयान से क्या फर्क पड़ा? डार साहब ने कहा है कि pakistan के बिजनेसमैन चाहते हैं, हम नहीं चाहते, बिजनेसमैन चाहते हैं कि Bharat से Trade किया। भाई वाह, भाई वाह, क्यों करेंगे भी आपसे वो Trade? आपके ऊपर एलिगेशन है कि आप दहशतगर्द हैं और दहशतगर्दी को सपोर्ट करते हैं, आपने उसके बारे में कुछ उनको नहीं बताया कि अभी हम किस तरह आपको एतमाद में लेंगे। हाफिज सईद साहब को आप प्रमोट कर रहे हैं जहां बैठ कर, उसका कुछ नहीं बताया, उनके एतराजात उनसे पूछा आपने? आपके कहने से क्या होता है, आपके कहने से क्या होता है? लेकिन मजाक अच्छा था, मजाक अच्छा था, मजाक अच्छा था, ठीक है। कहते हैं कि दिल लगाने के लिए अच्छी बात ये अच्छी बात है, इस पे दो चार लौंडे लपाड़े ट्वीट करेंगे, कुछ ये करेंगे वो करेंगे, इससे इसके इससे आगे नहीं है। लेकिन एक ये मैं बात बता दूं आरजू, आपके सर्वाइवल के लिए जरूरी है दो चीजें, Bharat से Trade करें, ईरान अफगानिस्तान के साथ स्मगलिंग बंद करके आप उनके साथ भी Trade करें, लेकिन वहां आपकी स्टेट नहीं चाहती कि आप स्मगलिंग बंद हो, क्योंकि पैसा ही बहुत है उसमें,
बिल्कुल।
उसमें पैसा ही बहुत ज्यादा, स्टेट खुद Trade नहीं चाहती, स्मगलिंग चाहती है। तो फिर मैं इसका इसका कोई बाहर से आके क्या करेगा? जब पाकिस्तानी ही pakistan को नहीं चलाना चाहते तो आप मुझे ये बताएं, दूसरी दुनिया का सर फटा है कि आपको जाके कहीं आए जी चलें चलाएं। अब इस वक्त आपको मैंने मैंने बहुत अरसा पहले कह दिया था आरजू कि मोमबत्तियां ले लें आप, क्योंकि आईएमएफ का लोन आ रहा है, वो तो pakistan नहीं पहुंचेगा, लेकिन आपकी हर चीज महंगी हो जाएगी।
हुँ।
फिर क्या करेंगे आप? अब सुनामी सुनामी आने वाली है आरजू, महंगाई की, महंगाई की सुनामी आने वाली है।
बिल्कुल सर, ये एक और प्रोग्राम में भी जाने वाले हैं, उसकी भी प्लानिंग कर रहे हैं। हुँ।
आपकी चीखें यहां वाशिंगटन डीसी तक लोगों को आएंगी सुनने, तैयार हो जाएं अब इसके लिए। मैं मैं आपको वार्न कर रहा हूं, क्योंकि आठ बिलियन डॉलर अभी ताजा ताजा आएगा और उसके ऊपर दुबई और लंदन की प्रॉपर्टियां तो महंगी हो जाएंगी, लेकिन आपके गुर्दे नहीं बचेंगे, ये मैं बता रहा हूं।
सर पीआईए को भी तो ये प्राइवेटाइज़ कर रहे हैं, पीआईए भी कोई खरीद ले।
उसके लिए देखें, नहीं प्राइवेटाइज थोड़ी करना, कोई फ्रंट मैन देख के उसके नाम करेंगे ट्रांसफर, अपने किसी भतीजे भांजे को देंगे। ये कौन सा प्राइवेट है, वो बेकार चलना चलती ना चलाती है।
हुँ।
और उसका लेकिन कोई वारदात डालेंगे, हम वारदात डालने के मास्टर हैं भाई, हम मास्टर हैं, हम तो चीजें लीगली हम थोड़ी करते हैं, हम तो फ्रंट मैनों के जरिए इधर उधर बेच के हजम कर जाते हैं। मैं आपको अगले दिन क्या कहा था, छियासी बिलियन डॉलर, 86 बिलियन डॉलर खा के आपने डकार भी नहीं मारा।
आप हंस रहे हो ऊपर से।
मगर
छियासी बिलियन डॉलर का लोन है इस वक्त pakistan पे।
सर ये वो तो इन्होंने देना ही नहीं है ना, कोई दे- अगर ले सकता है तो लेके दिखा दे इनसे पैसे। ये ऐसे ही।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और इनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में बल्कि चर्चा की pakistan के हालात के बारे में। और दूसरी ओर जैसे कि आपने देखा Sajid Tarar साहब ने यह कहा कि pakistan को अगर जिंदा रहना है, अगर सर्वाइवल की बात है तो pakistan को Bharat से रिश्ते ठीक करने पड़ेंगे, Bharat से Trade करना पड़ेगा। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.